हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं विजय एजुकेशन एंड न्यूज। मेरे साथियों, ये विजय एजुकेशन एंड न्यूज का सेकंड चैनल है Vijay Nursing Classes, जहां पर आपको डेली टॉपिक वाइज कुछ इस प्रकार के वीडियोस मिलते रहेंगे और ये वीडियोस आपको रेगुलर मिलेंगे, तो इसलिए इस चैनल को एक बार आप सभी सब्सक्राइब करके रख लें। अपना मेन मुख्य channel Vijay education and news है, लेकिन इस पर भी हम साथ ही साथ paper solution और इस प्रकार की वीडियोस डालेंगे ताकि आपको और हेल्प मिलती रहे। हम ज़्यादा से ज़्यादा आपको स्टडी मटेरियल देना चाहते हैं ताकि आपके कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं हो। इस चैनल पर हम फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी इसी प्रकार के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके डालने वाले हैं। तो देखिएगा, सबसे पहला प्रश्न लेते हैं, बायोटेक टॉपिक ले रहे हैं आज अपन। सबसे पहला जो टॉपिक है, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है, कौन से एंजाइम डीएनए को विशिष्ट स्थलों से काटते हैं? सभी बच्चे आंसर दीजिएगा। ये मैंने आपको टॉपिक पहले पढ़ा भी रखा है, तो बताओ देखें कौन से एंजाइम डीएनए को विशिष्ट स्थलों से काटते हैं। और मैं यहाँ एक बात और बता दूं, इन्हें आणविक कैंची भी कहते हैं। इन एंजाइमों को हम क्या कहते हैं? आणविक कैंची यानी मोलिक्यूलर सीजर भी कहते हैं। अब अगर आपको आंसर याद आ गया है तो बता दो। बिल्कुल सही, सभी का आंसर आना शुरू भी हो चुका है। Restriction endonuclease enzyme, restriction endonuclease enzyme, ठीक है, वेरी गुड। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला जो प्रश्न है मेरे दोस्तों वो है वाहक डीएनए है, यानी इनमें से आपको बताना है कि कौन सा वाहक डीएनए है। पहले तो ये जान लो कि वाहक डीएनए कहते किसे हैं। वाहक डीएनए का मतलब है मेरे दोस्तों ऐसा डीएनए जिस पर आप कोई विशिष्ट लक्षण युक्त डीएनए खंड जोड़ सकते हो, जो हमारे किसी विशेष प्रकार के जीन को किसी होस्ट सेल के अंदर ट्रांसफर करवाने में मदद करता हो, वो डीएनए वाहक डीएनए होगा। ठीक है, तो देखिएगा वाहक डीएनए की भूमिका में कौन है, बताइए। प्लाज्मिड वाहक डीएनए है क्या? बिल्कुल सर, प्लाज्मिड ही तो है वाहक डीएनए। क्या सीडीएनए वाहक डीएनए? नहीं, सीडीएनए तो एक कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए है। ठीक है, तो ये आंसर हो गया आपका। अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं, वाहक डीएनए के रूप में प्लाज्मिड के अलावा और हम किसका उपयोग करते हैं? किसका उपयोग करते हैं सर? एक तो हम कॉस्मिड का करते हैं, एक हम बैक्टीरियोफेज का करते हैं, और भी किसी का करते हो क्या? हाँ करते हैं। किसका? फेजमिड और ट्रांसपोजोन। ठीक है, चलो आगे चलते हैं अगले दो प्रश्नों पे। देखिएगा, अगला जो मेरे दोस्तों प्रश्न है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न क्या है, ध्यान से देखना। प्रश्न है, डीएनए खंडों की पहचान में कौन सी ब्लोटिंग तकनीक काम में आती है?
बताइएगा, मुझे डीएनए खंड की पहचान करनी है तो मैं ब्लोटिंग की कौन सी तकनीक का उपयोग करूंगा? ब्लोटिंग तीन प्रकार की होती है, सदर्न, नदर्न और वेस्टर्न। तो डीएनए खंड की पहचान करने के लिए कौन सी ब्लोटिंग मेरे दोस्तों? बिल्कुल सही कह रहे हो, सदर्न ब्लोटिंग। ठीक है पर दोस्तों नदर्न ब्लोटिंग होती है आरएनए के लिए, ठीक है, और वेस्टर्न ब्लोटिंग होती है किसके लिए? प्रोटीन के लिए। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला जो प्रश्न है वो काफी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है सीडीएनए के निर्माण में कौन उपयोग में आता है? मुझे सीडीएनए बनाना है तो मुझे क्या काम में लेना पड़ेगा? टीआरएनए, एमआरएनए या आरआरएनए? वेरी गुड, एमआरएनए। और आपको पता होना चाहिए एमआरएनए से हम सीडीएनए कैसे बनाते हैं, तो एमआरएनए से मेरे दोस्तों रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की मदद से जो डीएनए बनता है उसे सीडीएनए कहते हैं। मेरे दोस्तों सीडीएनए एक ऐसा डीएनए है जिसमें किसी भी प्रकार के अनावश्यक कोडोन नहीं होते। ये पूरा का पूरा डीएनए प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है। अब इसके बाद में नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी अहम प्रश्न है। प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। प्रश्न है इको आर नामक एंजाइम का स्रोत क्या है? यानी यह जो आपको एंजाइम दिख रहा है ये एक तरह का रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम है। तो इको आर फेस्ट वैसे इसका सही नाम है। तो इको आर फेस्ट मेरे दोस्तों ये एंजाइम किससे प्राप्त किया गया है? तो आप बताइएगा, ये जीवाणु से प्राप्त किया गया है, शैवाल से प्राप्त किया गया है, दो ऑप्शन में और रख लेता हूँ, वायरस से प्राप्त किया गया है कि मेरे दोस्तों किसी एनिमल से प्राप्त किया गया है। बिल्कुल सही कह रहे हैं सभी बच्चे, सर इसे तो जीवाणु से प्राप्त किया गया है और उस जीवाणु का नाम है एस्चीरिया कोलाई। ठीक है, अगला जो प्रश्न है वो भी काफ़ी अहम है मेरे दोस्तों, और वो है आपका सबसे पहले परागकोश संवर्धन के द्वारा, परागकोश संवर्धन के द्वारा, प्रश्न को देखते हैं, परागकोश संवर्धन के द्वारा अगुणित पादप विकसित करने का श्रेय किसको दिया जाता है? वो कौन सा वैज्ञानिक है जिसने मेरे दोस्तों परागकोश संवर्धन के द्वारा अगुणित पौधा विकसित करने की तकनीक सुझाई थी? उस वैज्ञानिक का आपको क्या बताना है, नाम बताना है। मेरे दोस्तों मैं यहाँ पर एक बात आपको बताना चाहता हूँ। हमारे यहाँ पर एक साइंटिस्ट हुए और जिसका नाम था डॉक्टर पंचानंद माहेश्वरी। डॉक्टर पंचानंद माहेश्वरी ने मेरे दोस्तों पादप भ्रूण विज्ञान यानी बॉटनी के बारे में बहुत महत्वपूर्ण प्रयोग किए थे।
ठीक है, तो जब भी आपके सामने डॉक्टर पंचानंद माहेश्वरी का जिक्र आए और कहीं पर भी पादप भ्रूणिकी का जिक्र आए तो आप तुरंत उन्हीं को सही मानना, उनके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं हो सकता। लेकिन इस प्रश्न के अंदर जो जानकारी आपसे पूछी गई है वो पूछी गई है परागकोश से अगुणित पादप विकसित करने की। तो देखिएगा माहेश्वरी आपको कौन कौन से ऑप्शन में मिल रहा है। तो सर माहेश्वरी तो हमें पहले ऑप्शन में भी मिल रहा है और हमें लास्ट ऑप्शन में भी मिल रहा है। तो याद रखें मेरे दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है ऑप्शन डी करेक्ट करना होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है पादप उत्तक संवर्धन का जनक किसे कहते हैं। पादप उत्तक संवर्धन का जनक मेरे दोस्तों हेबरलैंड नाम के साइंटिस्ट को कहा जाता है। ये नाम आपको रटने ही पड़ेंगे और आपके पास कोई जरिया नहीं है। इसी तरह से नेक्स्ट मेरे दोस्तों क्वेश्चन है, त्रिगुणित पादप संवर्धन हेतु निम्न में से कौन सा कर्तोतक उपयोग में लिया जाता है। मुझे अगर त्रिगुणित, त्रिगुणित का मतलब तो आप समझते ही होंगे मेरे दोस्तों। त्रिगुणित का मतलब यह है कि जब कोई पौधे की कोशिका के अंदर गुणसूत्र जो हैं वो तीन तीन के ग्रुप में हो, एक जोड़े में नॉर्मली दो होते हैं, लेकिन जब तीन तीन के समूह में हो तो ऐसी कोशिका को थ्री एन कहते हैं। और किसी भी पादप के अंदर त्रिगुणित कोशिका केवल और केवल भ्रूणपोष ही होती है, जिसे एंडोस्पर्म कहते हैं। तो मेरे दोस्तों एंडोस्पर्म के द्वारा हम जो है त्रिगुणित पादप विकसित कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, पादपों में अप्रत्यक्ष जीन स्थानांतरण किस विधि से किया जाता है? अप्रत्यक्ष जीन स्थानांतरण किस विधि से किया जाता है? आपके सामने ऑप्शन है मेरे दोस्तों, जीन गन द्वारा, विद्युत छिद्रण द्वारा, सूक्ष्म इंजेक्शन द्वारा कि एग्रोबैक्टीरियम द्वारा। पहले तो आप ये जान लो मेरे दोस्तों, अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष जीन स्थानांतरण में अंतर क्या है। सुनो देखो, प्रत्यक्ष जीन स्थानांतरण को डायरेक्ट जीन ट्रांसफर कहते हैं। इसके तहत किसी भी कोशिका के अंदर हम किसी विशेष प्रकार के यंत्र द्वारा या उपकरण द्वारा सीधा जीन ट्रांसफर करते हैं। वहीं अप्रत्यक्ष यानी इनडायरेक्ट जीन ट्रांसफर में हम किसी भी परपोषी कोशिका के अंदर मेरे दोस्तों किसी वाहक की मदद से जीन को ट्रांसफर करते हैं। तो इसलिए जहाँ पर कोई वाहक प्रयुक्त होगा वो तो है अप्रत्यक्ष, और जहाँ सीधा भेजा जाएगा जीन वो है प्रत्यक्ष। तो इसलिए आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो सर ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है एग्रोबैक्टीरियम द्वारा। अब आप कहोगे सर एग्रोबैक्टीरियम क्या है? देखिए एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिशियस नाम का एक बैक्टीरिया होता है और इस बैक्टीरिया के अंदर एक प्लाज्मिड होता है मेरे दोस्तों। उस प्लाज्मिड का नाम है टी आई प्लाज्मिड। और ये जो टी आई प्लाज्मिड होता है दोस्तों, ये जो है उपयोग में लिया जाता है पौधों के अंदर मेरे दोस्तों विशिष्ट लक्षण युक्त जीन को ट्रांसफ़र करने में। आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियस के प्लाज्मिड को क्या कहते हैं? टीआई प्लाज्मिड कहते हैं, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, बीटी जीन युक्त कपास क्या कहलाती है? बीटी जीन युक्त कपास क्या कहलाती है? मेरे दोस्तों ऐसी कपास को हम किलर कपास कहते हैं। अब आप कहोगे सर इसका नाम जो है किलर कपास क्यों है, तो सुनिएगा मेरे दोस्तों, बीटी कपास पहले तो बीटी कॉटन है क्या, ये संक्षेप में जान लो। एक नॉर्मल जो कपास का पौधा होता है मेरे दोस्तों, उसमें बहुत सारे कीड़े, बहुत सारे इंसेक्ट हमला करते हैं और जिससे पौधे की उत्पादकता में कमी आ जाती है। इसलिए हमने क्या किया, एक जीवाणु का उपयोग किया जिसका नाम था बेसिलस थुरिंजिएंसिस। बेसिलस थुरिंजिएंसिस नाम के जीवाणु से एक जीन अलग किया, उस जीन का नाम है क्राई जीन, और उस क्राई जीन को मेरे दोस्तों कॉटन के पौधे में डाल दिया। जैसे ही कॉटन के पौधे में क्राई जीन डाला, कॉटन के पौधे के अंदर मेरे दोस्तों एक जहरीली प्रोटीन बनने लगी। अब इस कॉटन के पौधे के ऊपर जैसे ही मेरे दोस्तों कीट हमला करते तो तुरंत वो कीट कीटों के शरीर में प्रोटीन जाने लगी और वो प्रोटीन जैसे ही कीटों के आंत में जाती, आंत में जाकर सक्रिय हो जाती और सक्रिय होने से कीट मर जाता। तो नॉर्मली वो प्रोटीन जब पौधे के अंदर थी तब पौधे को कोई खतरा नहीं था, लेकिन पौधे के जंतु के आंत में जाकर के खतरा उत्पन्न कर रही थी। कुल मिलाकर के हमने पौधे को पीड़कों के प्रति प्रतिरोधकता दे दी। किसके द्वारा? बेसिलस थुरिंजिएंसिस जीवाणु के जीन द्वारा। याद रख लेना, बड़ी बात है, ठीक है। अब मेरे दोस्तों अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न क्या है देखिएगा, पुनर्योगज डीएनए क्या है? पुनर्योगज डीएनए का मतलब है जैसे कोई एक मूल डीएनए है, इस पर मैंने कोई जीन जोड़ दिया, जैसे ही मैं नया जीन जोड़ूंगा तो अब ये जो परिवर्तित डीएनए है इसी को आर डीएनए या रिकॉम्बिनेंट डीएनए या पुनर्योगज डीएनए कहते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं? तो ऐसी प्रौद्योगिकी जिसमें अपन आर डीएनए बनाते हैं, ठीक है। किस एंजाइम को आणविक कैंची कहते हैं? मैंने अभी बताया, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज को। किस तकनीक के द्वारा डीएनए की लाखों प्रतियां बहुत कम समय में प्राप्त कर सकते हैं? तो मेरे दोस्तों उस तकनीक का नाम आपको पता है पीसीआर। पीसीआर की फुल फॉर्म है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। और मेरे दोस्तों पीसीआर नाम की तकनीक एक वैज्ञानिक ने विकसित की थी जिसका नाम है केरी मुलिस। क्या नाम है? केरी मुलिस। कई बार प्रश्न ऐसे पूछ लेते हैं, क्या पीसीआर तकनीक के लिए किसी वाहक डीएनए की आवश्यकता होती है? तब आपका आंसर होगा नहीं, बिना किसी वाहक के हम किसी भी जीन की लाखों प्रतियां बहुत कम समय में पीसीआर द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है।
अब नेक्स्ट है डीएनए खंडों को शुद्ध करके अलग करने की तकनीक क्या कहलाती है। मेरे दोस्तों, मेरे पास डीएनए के कटे हुए खंड है और उन खंडों को उनके आकार के अनुरूप मुझे अलग अलग करना है, तो बताओ मैं कौन सी तकनीक काम में लूँगा? तब आपका आंसर होगा जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। और मेरे दोस्तों, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस तकनीक के अंदर हम कौन सी जेल काम में लेते हैं? एगारोज जेल और पॉली एक्रिलामाइड। पीसीआर का विकास किसने किया? केरी मुलिस ने। ठीक है, सीडीएनए के बारे में मैंने पहले ही बता दिया, एमआरएनए से बढ़ने वाला डीएनए सीडीएनए कहलाता है। और सीडीएनए लाइब्रेरी किसे कहते हैं? तो ऐसी लाइब्रेरी जिसमें सीडीएनए का उपयोग किया जाता है। ठीक है मेरे दोस्तों, जीनोमिक लाइब्रेरी वो है जिसमें संपूर्ण जीनोम को जो है हम रखते हैं या उसका संग्रह करते हैं। आणविक प्रोब क्या है? तो मेरे दोस्तों, रेडियो एक्टिव लेबल जो डीएनए या आरएनए होते हैं उन्हें हम आणविक प्रोब कहते हैं, याद रख लेना। तो मैंने कोई ऐसा डीएनए बना दिया जिसके अंदर जो भी का, कार्बन वगैरह नाइट्रोजन है वो रेडियो सक्रिय तत्व अगर है तो ऐसा तत्व या कोई विशेष प्रकार की जैव प्रदीप्ति उत्पन्न करने वाला जो घटक मैंने अगर डीएनए या आरएनए में जोड़ दिया तो उसे आणविक प्रोब कहेंगे, जिनका उपयोग डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में और और भी बहुत सी विधि में किया जाता है। ठीक है मेरे दोस्तों, इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उस पर ध्यान दीजिएगा कि मार्कर जीन क्या है। मार्कर जीन, मार्कर जीन मेरे दोस्तों ऐसे जीन होते हैं जिनकी मदद से हम ये पता लगाते हैं कि किसी कोशिका के अंदर विशिष्ट प्रकार के जीन का निवेशन हुआ है कि नहीं हुआ। मेरे दोस्तों एक वाहक है, एक प्लाज्मिड है जिसका नाम है पी बी आर तीन सौ बाईस। पी बी आर तीन सौ बाईस पर दो एंटीबायोटिक के जीन पाए जाते हैं। उन जीन का नाम अगर आपसे पूछे तो बताओगे टी ई टी आर और ए एम पी आर, यानी एम्पीसिलीन के प्रति रेसिस्टेंस और टेट्रासाइक्लिन के प्रति रेसिस्टेंस। आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।